नमस्कार मैं दिवानशी दिव्य भारत निउस से आईए देखते हैं आज की खबर मध्य प्रदेश की राजनीती इन दिनों कॉंग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी और पूर्व मुख्या मंत्री पर दर्ज FIR को लेकर गर्माई हुई है FIR प्रदेश की शिवराथ सी चोहान की सरकार को कमिशनर खोर बताए जाने के खिलाफ दर्ज कराई गई है अब इस मामले में प्रदेश कॉंग्रेस अध्यक्ष कमलनाथ ने कहा है कि पूरा प्रदेश जानता है कि कितना ब्रष्टाचार है कितना कमिशन है लोग तो खुद लगे हैं उनके खिलाफ कार्यवाई हो पूच्टाच के लिए बुलाने जाने वाले सवालों पर उन्होंने कहा कि जब होगा तो होगा उन्होंने ये बात समाचार एजिंसी, ANI से कही है प्रदेश में 50 फिजदी कमिशन वाले ट्वीट पर प्रियंका गांधी और अन्य कॉंग्रेस नेताओं के खिलाफ 41 से अधिक जगा पर FIR दर्ज कराई गई है FIR दर्ज होने के बाद से BJP और कॉंग्रेस काफी आक्रमक है दोनों दलों में आरोप प्रत्यारोप लगाए जा रहे है कॉंग्रेस का कहना है कि मद्यप्रदेश सरकार हो या कोई भी BJP सरकार उसके ब्रेश्टाचार का मुद्दा उठाने पर इस तरह की कार्यवाई आम बात है हम इस से डरने वाले नहीं है कॉंग्रेस यो ने एक बार फिर मद्यप्रदेश सरकार ब्रेश्ट बताया है